हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक मैं चैनल आप सभी का मेरे किचन में स्वागत है आज के टिप्स काफी यूजफूल है हमारे घर में रोज मरना के कुछ छोड़े ऐसे काम होते हैं जो हमें अगर हम टिप्स या ट्रिक लगा के उसे फॉलो करते हैं तो वह काम हमारे थोड़े से खतम तो नहीं होंगे किचन के काम कभी खतम नहीं होते हैं और कुछ नकुछ लगा ही रहता है तो आज मैं आप सब के लिए ऐसे चोटे चोटे टिप्स एं ट्रिक लेकाई हो जो काफी यूजफूल है पांच ऐसे टिप्स है जो आपके काफी काम आने वाले तो वीडियो को द्रचें सब्जाना हुआ तो थोड़ी तीर पर उैसी मूर्ज हो जाते हैं इस तरीके में भर्झा सी डाल기는 यृइंता क्या परसे डाल्के आफिर रहे मारी 20 मिनिट के लिए जiquन से अटारी जादा नहीं ड़ें वहाया है और आपको क्या करना किर आपनी चाही खरूबिक के पत्तिय जाएंगे पत्तिया जाएंगे अगर प्रेस के पानी चुछा जाते हैं तो अगर मेथी को थोड़े से अगर मुर्जा जाते हैं तो उसे फ्रेस कैसे रखे अभी सर्दियों मेथी के पत्ते बहुत आते हैं तो मेथी साफ करना बहुत मुष्किल होता है क्योंकि एक एक पत्ते चुनना भूआ ज़रूरी होता है तो यहां पर मैंने ले लिया है ग्रेटर उसमें इस तरी के से डालके आप कर सकते हैं तो इस तरह के से ग्रेटर में डालके निकाल सकते हैं अगर डंडिया देखिए मैं आपको तोड़ के दिखा रहे हूं जो कच्छी डंडिया होती है उसे इस तरीके से आप तोड़ लीजिए लेकिन मोटी वाली वह मढद डाली है उसमें रेसे जैसे निकलते हैं फिर वह इसे वाले पत्तिया होते हैं वह दोड़ लीजिए आपको यह टीप्स अच्छी लगी हो प्ली तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं हमारा अगला यूश्फुल टीप से गाजर को लेकर दिखे भी गाजर बहुत अच्छी अच्छी आती है सर्दिया स्टार्ट होगे तो गाज का चीन के अच्छी वाले बहुत बहुत जरूरे है और इसमें काफी मिट्टी भी होते हैं उसे बीकलीड करना जरूरी है तो हम क्या चिली यह फिर बनाना हो छील लेते हैं अभी आपको नहीं वेस्ट करना चाहिए आपको क्या करना है यहां पर या तो चाकू ले लिजे या फिर जो नेल कटर की पिछे वाले छोटे से चाकू होते है उसे हमें इस तरीके से रगड देना है उपर नीचे लेकर करके जाना है इसे क्या होगा जितने भी इसके उपर पतली जो बाल- या फिर आप चाहें तो चाकु से भी ये चांबर से कर सकते हैं लेकिन आपने या प्राप नेलकटर से किया में जिएक दशायोट नेखा बड़नों से श流 सब्सक्ताइब चाकु जो हमें जाइए 1-2,67 गाइए 1-2,2 लेखने धार तरीके से clean हो जाएगे, इसके साथ जो छोटे छोटे इसमें बाल रेशे हो तो बहुत चोटा सा टीप से बहुत सारे लोगों को पता भी होगा और जीने नहीं पता था तो प्लीज आगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें पेज को फॉलो जरूर करें फेस्बुक से इसी तरीके से हम आगे बढ़ते हैं अगला यूजफुल टीप से मैगी को ले तो यहां पर हमें गैस ऑन कर लेना है और गैस ऑन करते ही हमें डाल देना इसके ओपर नूडल जो भी आप खाते हो वो नूडल इसके ओपर रख दीजिए और जब यह जलेगा ना तो एकदम मतलब जैसे कागज जलता है उसी तरीके से जलेगा अगर इसके प्लास्टिक तो मतलब कि आपका जो नूडल से अच्छा है कोई इसमें मिलावट नहीं है कोई इसमें प्लास्टिक नहीं है यह जो टिप्स है हम जब अपनाते हैं तभी मैं आप लोग शेयर करती हूं ऐसा नहीं कि कुछ भी मैंने उठा के लाकर आपके सामने रख दिया और कि यह फेक मतलब हमारा जो नूडल से सही है आप इसे खा सकते हैं और थोड़ा सा टिप्स और ट्रिक को फॉलो करके अपने फैमिली की हेल्थ की सुरक्षा कर सकते हैं तो इस तरीके से पावडर आरांध से हो जा रहा है और इस वीडियो का अब जितना हो सके अपने फैमिली फ्रेंश का सबgi. निम्बू दितना हैं तो निम्बू निम्बू आप इस भी लें सकते हैं आप निम्बू आए था टुट है मैं आप प्लने में जोडी के इस सब्सक्रा फैके में पड़के प्ल्प है हम शाखिए रिस निbacks के पानी बणा कर लिए और इस तरीके मैं निकाल लिए और यहां पर मैं एक ले लूँगी चोटा सा दिया या फिर कोई भी कोटोरी ले लिए क्योंकि हमें इसे जलाना है तो इस तरीके से जो इसके गुद्धे वह मैं थोड़े सा अंदर कर दिये और थोड़ा सा उंगले डाल के जगा कर लिया है कि आप इसमें तेल आप चाहे तो यहां पर नीम का तेल भी ले सकते हैं नीम का तेल भी मच्छर बगाने के बहुत काम आता है अब इसमें एक बती डाल देंगे इस तरीके से और इसमें एक चीज़ और मैं डाल रही हूं वह है हिंग इसे बहुत अची खुसबू आएगी नीम है तो उसकी तो अची से खुसबू भी रहेगे मच्छर मक्ही भी आपके घर नहीं आएंगे तो यह टिप्स को अपना के जरूर देखिएगा आपको बहुत यूसफू लगेगा पसंद आए तो अपने फैमिली फ्रेंशा शेयर जरूर करें और साथ में लाइक भी करते रहे तो चलिए एक चार से पांच में यहां पर भीगवे काजू ले लिए हैं और यहां पर आप होमेट जो चीज स्प्रेड होता है वह हम बना रहे हैं तो यहां पर आपको काजू की जगा बदाम भी ले सकते हैं आलमंड्स ले लिजिए उसको थोड़ा से भीगो दीजे चिलका निकालके भी और यह हसे थोड़ा सा इसे पीसलें और यह बहुत अच्छा थेल्ड़ी सूपर डूपर हल्दी इस टयार हो गया है इसे मैं एच्छ से ग्राइड कर लिया है आप इसमें चीली फलेक्ष मीडाल सकते ऑपने अप्लेवर दे सकते हैं तो इसए बढ़िया सा ब्रेड के ऊपर सेंडविच में लेके खा सकते हैं या फिर कोई भी चीप्स या नाचोस के साथ इसे इंजुआए कर सकते हैं एक बार ये डिप जरूर बनाएगा आपके फैमिली को बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी इन सारे टिप्स को फॉलो कीजिए पसंद है तो लाइक शेयर चैनल क को सब्सक्राइब जरूर करें मैं आपसे फिर मिलूंगी नए वीडियो में बाबाई थाइंक्यू